नमस्कार मैं जेबा और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल बुंदिर के निउस 24 इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जांसी के लिए है कि महरानी लक्षिभाई की जैनती पर प्रदानमंत्री नरेंद मोदी की जांसी आने की संभावना बढ़ती जा रही है खबरों के मताबिक इस बार नए विदानसबा चनाओ के लिए प्रदानमंत्री जांसी से चनाओ का बिगुल बजाएंगे इस बार की रानी लक्षिभाई की जैनती काफी यादगार होने वाली है इसके साथ ही जांसी को प्रदानमंत्री नरेंद मोदी अठारा सो करोड रुपे की भेंट भी देगे खबरों के मताबिक जांसी के करीब सत्रा योजनाओ का लोकरपण और शिलर न्यास होगा ये जांसी के लिए बेहत खुशी की बात है अला कि विदानसबर चुनाओ के लिए अभी काफी समय है और प्रदानमंत्री कार्याले से भी अभी तक कोई भी स्विक्रती नहीं मिली है लेकिन प्रदानमंत्री के जांसी आने की संभावना होते ही जांसी में तयारियां शुरू हो गई है क्योंकि जांसी का हाल तो आपको पता ही है कि समार्ट सिटी के बावजूद कई सारी सो विधाओं से शहर बंचित है ऐसे में प्रदानमंत्री के आने की खबर से ही अधिकारियों में खुशी के साथ चिंता का भी माहौल है और उनके आगमन की तयारी जोरों से शुरू कर दी गई ऐसा लगता है कि इस बार बुंदेलखंट को भाजपर सरकार कई सारी सोगात दे रही है मानुसरकार को आने वाले चुनाओं में बुंदेलखंट से कई उम्मीदे हो ऐसी खबरों को देखने के लिए देखते रही आपका आपना चानल बुदेलखंट 24